नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि रोज़ की तरह आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं फिर से लेकर आ चुकी हूँ आपके लिए एक बहुत ही काम की वीडियो और इस वीडियो में आप देखेंगे kitchen से जुड़े कुछ ऐसे नए नए kitchen tips जिसे आप पहली बार देखेंगे, जिससे आपके खर्चे हो जाएँगे आधे और आपका काम भी हो जाएगा बेहद आसान।
तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के आज का ये वीडियो शुरू कर लेते हैं।
दोस्तों, आज का मेरा पहला टिप है, यहाँ पर हमारे जो गर्म कपड़े होते हैं, जैकेट होती हैं, उनकी ये जो चैन होती है, आपने देखा होगा बहुत जल्दी से ख़राब हो जाती है। ये देखिए, इस तरह से ये जब हम इसको बंद करते हैं ना तो सही से बंद नहीं होती है और पूरी की पूरी चैन बर्बाद हो जाती है, हमें उसको संभलवाना पड़ता है और इसमें हमारे पैसे भी खर्च होते हैं। तो इसके एक बहुत ही बढ़िया सा मैं तरीका बता रही हूँ जिससे आपका पैसे भी खर्च नहीं होंगे और आपकी जो इस तरह की चैन है जो ख़राब हो चुकी है वो बहुत आसानी से आप सही कर सकते हैं। यहाँ पर क्या करना है, आपको लेना है प्लास। प्लास लेने के बाद ये देखिए इस तरह से ये जो हमारी चैन है ना, इसके एक साइड में आपको थोड़ा सा दबाव डालना है और इसी तरह से दूसरी साइड में भी हम हल्का सा दबाव डालेंगे, ठीक है, और इसके बाद इस तरह से इसको खींचेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आप देखिए, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी हमारी जो चैन है अच्छे से सही नहीं हुई है। अब मैं फिर से क्या करूँगी, इसको एक बार से सेट कर लेती हूँ। इसके बाद फिर से प्लास लेने के बाद हल्के हल्के से मैं क्या करूँगी, इसको दबाऊंगी। अभी देखिए मैंने फिर से चैन को किनारे पे कर दिया है और फिर से हमें वही करना है, हल्के हल्के से दबाव डालना है। ध्यान रखिएगा बहुत तेज़ी से आपको दबाव इस पे नहीं डालना है, वरना आपकी जो चैन है ना ख़राब हो जाएगी। तो ये देखिए जैसे ही आप हल्के हल्के से दबाव डालेंगे ना, ये चैन अपने आप ही सही हो जाती है। ये देखिए मैंने यहाँ पर कुछ भी नहीं किया है, बस हल्के से इसमें दबाव डाला है, ठीक है। ध्यान रखिएगा इस चीज़ को, ठीक है। और आपके जितने भी जैकेट वगैरह हैं या पैंट की चैन है या किसी भी बैग वगैरह की चैन है, आप बहुत ही आसानी से फ्री में घर पर इस ट्रिक से सही कर सकते हैं। आई होप दोस्तों ये वाला ट्रिक आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। तो चलिए अब देख लेते हैं अपना अगला टिप। दोस्तों कई बार क्या होता है, बारिश का मौसम होता है या ठंड का मौसम होता है और हम क्या करते हैं, सॉक्स पहनते हैं, शूज़ पहनते हैं। तो यहाँ साइड से आपने देखा होगा बहुत ही ज़्यादा दर्द होता है और किसी किसी के तो यहाँ पर स्वेलिंग आ जाती है और कई कई बार तो ना इसके अंदर पस भी पड़ जाता है। तो इस तरह से जब भी आपके नाखूनों में दर्द हो, खासकर साइड से, तो आप छोटा सा काम कर लीजिएगा, इससे आपके जो दर्द है वो भी खत्म हो जाएगा और अगर पक गया है ना तो वो भी बहुत आसानी से सही हो जाता है। छोटा सा ट्रिक है, दादी नानी वाला है दोस्तों, बहुत ही यूजफुल है। यहाँ पर देखिए मैंने लिया है नेल पेंट। जी हाँ, नेल पेंट हम अपने नेल्स पर तो लगाते ही हैं, साथ ही साथ इस तरह के छोटे मोटी जो परेशानियां होती हैं उनमें भी नेल पेंट बहुत अच्छे से काम करता है। आपको क्या करना है, ये देखिए नेल पेंट लेना है और इस तरह से इसकी जो साइडें हैं, मतलब पैरों की जो साइडें हैं ना, यहाँ पर आपको लगा देना है। और ध्यान रखिएगा कि जो किनारे हैं उन पर जो नाखून होते हैं ना हमारे, उनको आपको कट कर लेना है। कई बार वो भी जब बढ़ते हैं तो वहाँ पर ना एक निशान सा छोड़ते जाते हैं, साथ ही वहाँ पर जख्म जैसा बना देते हैं, जिससे कि हमारे आसपास नेल्स के बहुत ही ज़्यादा स्वेलिंग आ जाती है और दर्द भी होता है। तो जब भी आपको ये वाला प्रॉब्लम हो ना, तो एक बार इस टिप को आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। इस तरह से नेल पेंट लगाकर छोड़ दीजिएगा, आप देखेंगे एक दिन में ही आपको आराम मिल जाएगा और जो भी दर्द हो रहा होगा वो छू मंतर हो जाएगा।
अगला टिप है दोस्तों मेरा यहाँ पर इस तरह की पैंट को लेकर, हमारे पास पैंट हो या प्लाजो हो, खासकर लेडीज़ लोगों की मैं बात कर रही हूँ, क्या होता है ना, इसमें पॉकेट नहीं दिया होता है। तो इस तरह के जो भी आपकी पैजामी है, प्लाजो है, जिनके अंदर पॉकेट बना हुआ नहीं है, तो आप कहीं भी बाहर जा रहे हैं सफ़र में या कोई भी सामान लेके जा रहे हैं या पैसे वगैरह लेके जा रहे हैं, तो इसमें आप पॉकेट बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। इसके लिए देखिए आपको क्या करना है। इस तरह के ज्वेलरी पर्स तो हम सभी के घर पे होते हैं। इस तरह का कोई भी छोटा सा ज्वेलरी पर्स अगर आपके पास है ना, तो दोस्तों इसका आप यूज़ कर सकते हैं। इसको आपको क्या करना है, आपकी जो सलवार है या फिर पैजामी या प्लाजो कुछ भी है जिसमें पॉकेट नहीं है और आपको कोई भी सामान बाहर लेकर जाना है, तो देखिए आपको क्या करना है, इस तरह से पिन लीजिए और एक ज्वेलरी पर्स को इस तरह से आपको क्या करना है, इसमें लगा देना है। इससे आपका एक बहुत ही बढ़िया सा पर्स बन के तैयार हो जाएगा। मेरे पास फिलहाल जो है ना, मैं वही आपको दिखा रही हूँ। बहुत सॉफ्ट सॉफ्ट से पर्स आते हैं, छोटे छोटे से, ठीक है, उनका यूज़ कीजिएगा, ठीक है। आप बहुत ही आसानी से इसको कहीं बाहर लेके जा सकते हैं। आप कोई भी पैसे या कोई गहने वगैरह है ना, तो आप इसमें रख लीजिए। ये आपका एक छोटा सा पॉकेट बन के तैयार हो गया है और इमरजेंसी में भी दोस्तों ये आपके बहुत ही ज़्यादा काम आने वाला है। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों ये वाला टिप भी आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा, तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। चलिए फिर फटाफट से अपना अगला टिप भी देख लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैंने एक बर्तन में पानी लिया है और इसमें दो गिलास के करीब पानी रखा है और इसके अंदर अब मैं डाल रही हूँ यहाँ पर थोड़ा सा नमक। अच्छे से इसको हम मिक्स कर लेंगे और इसके बाद देखिए दोस्तों हमारे पास यहाँ पर है मटर, उस मटर को इसके अंदर डाल देंगे। दोस्तों सर्दियाँ आ गई हैं और मटर का सीज़न तो आ ही गया है और मटर को छीलना हमें सबसे बड़ा काम लगता है। तो जब भी आपको मटर छीलनी हो ना, तो इस ट्रिक का आप यूज़ करके देखिएगा, फटाफट से ढेर सारी मटर आप बहुत कम टाइम में छील सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने इसको पानी में ऐसे ही छोड़ दिया था लगभग पाँच से दस मिनट के लिए। इसके बाद गैस को मैंने क्या किया, बंद कर दिया। मतलब पानी हल्का गुनगुना होना चाहिए, इसको हमें उबालना नहीं है। मतलब हाथ से जब आप टच करें ना तो अच्छी सी गर्माहट होनी चाहिए। अब ये देखिए मैंने क्या किया है, इसको पलट लिया है। तो इस तरह से पलटने के बाद दोस्तों ये जो इसका पानी आप देख रहे हैं ना, इसको भी आपको फेंकने की ज़रूरत नहीं है। जब ये अच्छे से ठंडा हो जाए आप इसको गमले वगैरह में लगा सकते हैं। बहुत ही अच्छे से पेड़ पौधों की ग्रोथ के लिए ये काम करता है। तो अभी तो मैं फ़िलहाल इसको साइड रख देती हूँ और आपको यहाँ पर मटर छीलना बताती हूँ, जिससे आप बहुत ही आसानी से बहुत ही कम टाइम में ढेर सारी मटर को छील सकते हैं। अभी तो फिलहाल मैं आपको इतनी मटर छील कर बता रही हूँ, ठीक है। आपको जितनी भी मटर छीलनी हो ना उस हिसाब से आप ले लीजिएगा। यहाँ पर आपको लेना है एक चार्जर और चार्जर को क्या करना है, इस तरह से देखिए मटर पे इस तरह से चलाना है। जब आप इस तरह से चलाओगे ना दोस्तों तो ये अपने आप दाने जो है ना इसके निकलते चले जाएंगे। आपको ज़्यादा मेहनत करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ये देखिए फटाफट से आपका काम भी हो जाएगा। इसके अलावा भी एक तरीका और है दोस्तों, उसका भी आप यूज़ कर सकते हैं। उससे भी मटर को आप बहुत ही आसानी से छील सकते हैं। दोनों तरीकों में से जो भी तरीका आपको अच्छा लगे ना आप वो यूज़ कीजिएगा। यहाँ पर देखिए आपको लेना है एक कटोरी, ठीक है, कोई भी कटोरी आप ले सकते हैं और लेने के बाद ये देखिए इस तरह से आपको मटर के ऊपर चलाना है। जैसे ही आप इसको इस तरह से खींचोगे ना दोस्तों, इसमें जो मटर के दाने हैं ना वो फटाफट से मटर से बाहर आ जाएंगे। बहुत ही अच्छा सा तरीका है, मुझे तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
और इससे बहुत ही आसानी से आप घर बैठे बहुत सारी मटर और बहुत ही कम टाइम में छील सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज के सारे टिप्स एंड tricks आपके बहुत ही ज़्यादा काम आएंगे और ये आपके काम को आधा भी कर देंगे। कौन सा वाला ट्रिक आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया है मुझे बताइएगा ज़रूर। तो कल फिर से मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ और आज का वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।